दोस्तों आज हम आपको लेके चल रहे हैं यूनिस्ट्री ओफ लोरालाई यूनिस्ट्री ओफ लोरालाई बहुत सारे मामलात में अपने साथ वारी यूनिस्ट्रियों से बहुत बेतर और आगे है विजनरी लीडर्शिप, डेडिकेटिड फेकल्टी और टीम पिलियर्स और बड़े कमेटिड इस्टुनेंट्स इसके लावा ये तक्रियर पांस सु एकड़ पे मुच्तमिल इसका रखबा है बेतरीन इंफरिस्ट्रिक्चर यहां हमारा सेशन था जो बहुत काम्याब रहा माशाला और ये देखें जनाब यूनिस्ट्रियों फ्लोरल लाई की एन्मिस्ट्रिशन ब्लॉक है हर्याली चारों तरफ पहाड़ हैं इसके बेहतर मौसम है बन्याई तोर पे लोरलाई के लोग भी बहुत मद्बत हैं और यूनिस्ट्रियों में काम करने वाले तो फिर तालियों अफ्तर लोग है इनका तो कहना ही क्या यह अद्मिस्ट्रिशन ब्लॉक के बाहर का हिस्सा है अगर आप सीधे हाथ पे देखें तो आपको यूनिस्ट्रियों में दाखिल होने वाला गेट नजर आएगा सारी टॉप मेनेजमेंट इसी बिल्डिंग में बैठती है तकरीबन और यहां से एक बहुत बड़ा हिस्सा बहुत साफ नदर आता है यह अब हम एकेडेमिक्स ब्लॉग पहुंच गए बाहर यह एक तालब इल्म का फरजी मुझसमा रखा हुआ है जो किताब पढ़ रहा है और किताबों के महबद तो सारे तालब इल्मों को होनी चाहिए और यह याद रहे कि तालब इल्म से वही नहीं होता जो पढ़ने आता है बलके तालब इल्म तो वह भी होता है जो पढ़ाता है तालब इसके इल्म की तलब तो सब में होनी चाहिए ना जनाब बलके अगर आपस की बात है पढ़ने से पढ़ाना मिश्किल है पढ़ने वाले को तो से उतना पढ़ना पढ़ता है जतना सुताद पढ़ा रहा है पढ़ाने वाले को तो पढ़ता होता है कि कोई भी कहीं से भी कोई सवाल कर लेगा ये हम तक्रीर बाद में भी रजारी रखेंगे कि देखें कितने खुसरत रस्ते बने वे हैं, ब्लॉक्स बने वे हैं, आपको दूर से मज़िद भी नज़र आ रहे थी, ये एक अडिमिक ब्लॉक का बाहर का हिस्सा है, ये एक और हिस्सा आ गया है, जो लैबरिरी के करीब है, ये है जनाब कॉमर्स डिपार्टमेंट भी और साथ-साथ जो है लैबरिरी भी, तो किताबे यहां फिर नज़र आ रही हैं, आपने दोनों में एक चीज़ कॉमर्स देखिए कि किताबे मौझूद हैं, बहुत ही खुसरत बिल्डिंग, ये सेंटर लैबरिरी है, जो अंदर से हम आपको थोड़ी देर में दिखाएंगे, पहले ये सिर्फ एक मंदिल पे थी, अब दो मंदिल पे चली गई है, तो और ज्यादा कुशादा लगती है, दो हजार तेरह में गायम हुई थी, इन्फरस्टर्स का इन्फरस्टर्स का बहुत शानदार है, लोरा लाई से ये तकरीबन आट दस किलो मीटर पहले है, अगर आप वह पिला सैफ लला की तरफ से आते हैं, ये देखेंगे, खुसूरत चीज़ें, माली भाई अपना काम कर रहे हैं, हम पुश करेंगे, अगर वो उन्हें कोई परिशानी ने हो तो हम उनको भी काम करते हैं, दिखाएंगे, जब आप कोईटा से इस तरह आते हैं, आप जिसे हम कहते हैं नौर्थ एस्ट, तो ये सारा लागा कचलाक से निकलने के बाद, खान उजई हो, चाहे हो मुस्लिम बाग हो, चाहे हो कला सैफ लला हो, पर ये कला सैफ लला पर आकर रोड दो हिस्सों में तक्सिम हो जाता है, जब आप लोरला ही होता हुआ, जब अगर गाजी खान चला जाता है, जहांसा मुलतान भी ज़सकते हैं, आगे बढ़के लाहर बीज़ा से अर इसमाइल खान जाता है, जिसे पर आप इसलावाद भी जा सकते हैं, ये एंगलिश लेंग्वीज लेबल भी है, इसकी, और यह लोरा लाई इंग्रेज़ों के जमाने में एक बहुत एहम फौजी चावनी थी और उन्होंने वो इसलिए बड़ी एहमे दिसके हासल थी कि यह अगवानिस्तान से करीब है और इस पुरे अलाके को पर वो नज़र रख सकें जब आप कुईटर से आते हैं तो आपके उल्टे हाथ पे पहाड़ों के पीछे आपको शुरू में पशीन और बाद और फिर अगवानिस्तान के लागा पड़ता है सीब और बादाम बहुत होते हैं यह वाश्तान से के सेक्रेट आगे है एक सुकून एक इपनान बेतरी जगा एहम और बड़े फैसले करने के लिए और माशालला वाश्तासरा साब हर वक्त मस्रूफ रहते हैं या तो डवलमेंट के काम कर रहे होते हैं या मसाइल को हल कर रहे होते हैं तो जब आप अपनी टीम के हर्डल्स को दूर करेंगे स्पीड बेकर्स तोड़ेंगे तो आपके इधारे में तरक्की ज़्यादा होगी बहुत सारे लोग मौवेशी पाल के अपना रोजगार करते हैं मारबल या बहुत पैदा होता है आज जुम्मे का दिन है तो जरा निश्वतन जो है विजिटर्स कम है वरना बाकी मंडे टूत थजडे यहां पर बहुत लोगों का आना जाना रहता है क्योंकि अपने लाके की वाहिजी नुस्ती है अभी तक तो हर किस्म के लोग अपने कामों से और दूसरी वुजवाद से यहां आते रहते हैं जब हम आये थे तो हमने देखा था कि यहां ठिक ठाक रश्ट था तालीम का मियार बहुत अच्छा है यहां पर बलके लोरलाई शहर में भी निजबतान बेतर है यहां के तलबा जो हैं वो चाहते हैं अपना एक अलग मकाम बनाए और इस यूरिस्टी में तो और भी इस तरह की चीज़े ज़ादा हैं माशालला आपको हर वक्त कोई ना कोई एक्टिवटी नज़र आती रहेगी यह देखें सक्सेस को नोंने डिफाइन किया हुआ है यह फेकल्टी रूम हो गया यह हमारे दोस्त हमारे साथी हमें मुक्तलिफ फूरंस पे पूरे पाकिस्तार में नज़र आते हैं असलम जेब साथ बहुत एक्टिव यह बहुत जबदस मेसिज है जो इस तस्विर में दिया गया है मुक्मिल इंफस्टिक्टर यह मुस्तग्बल की उमीद यह एजूकेशन की बेतिन डेफिनेशन एसे लगता है कि सब लोग आतू पिल लगे हुए हर आदमी अपना काम रहा है पढ़ते पढ़ते यह बनारा करती नज़र आएगे अनिस्यशन फैसले करती नज़र करती नज़र आएगी मैसाइल हल करते हुए नजर आएगी हर जगा आप जहां आप इसे देखेंगे आपको एक अलग ही मनजर नजर आएगा बहुत सुर्ट डिजाइन हुई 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 है बहुत अच्छा काम हुआ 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 है इसके अंदर तक गरिबन दस साल हो गए इस यूरिस्ट्रिक्टर अब भी बन रहा है यह देखें कितना जबदस सी है वो कलास रूम के रूज लिखे में और तीन कलर्स इस्तिमाल हुए में बहतरीन वियू आपको बैक गराउंड में खुस्षूरत मजज़ नजर आ रही है जो आपको आगे अपनी वीडियो में भी नजर आएगी इस दरफ कुछ अभी नए लगे है मार्मल यहां बहुत अच्छा पैद होता है और एक्सपोर्ड भी होता है पाकिसान के मुद्रिश चहरों में भी जाता है गिरिनाइट अलग निकलता है यह खुसूरत सी मज़दित आ गई और हर चीज में एक जिद्ध है डिजाइनिंग आर्किटेक्ट जो है और बहुत जबदस्त है यह देखें माशालला जबदस्त यह उसका वो गुम्बत है जो दाखिल होते वक्त जहां हम चपले उतारते हैं वहां पर बनाया गया है चोटा सा इसमें आपको बहुत सारे लोग नज़र आएंगे यह लाइवरेडी का उपर आला इस्सा हो गया आपको किताबे निजबतन कम इसने नज़र आ रही है कि लाइवरेडी भी रिसेंटली जो है वो दो हिस्सों में तक्सिम होगए गिरांट फोर पे भी है और वहाँ पे फिर ए लाइवरेडी बन गई है जो बहुत जबदस्त है और यह उपर भी आ गई है तो अभी कैपिसिटी जो है वो एकदम से दो गुना हो गई किताबे हमी प्रॉसेस के निज़र मौजूद है लेकिन आपको बच्चे पढ़ते हुए यहां नदर आ रहे होंगे और हमने यहां अक्सर बच्चों को पढ़ते हुए और उस्तादों को पढ़ते हुए ही देखा बेतरीन फरनीचर जबदस कलर इसकी में असलम जेब साथ जैसी शकल के कादमें हमें लावरियम भी नज़र आ रहे है अब हम आपसे जल्दी जाज़ चाहेंगे हमारे रियांसर रुस्त होने वाले हैं हमारा सेशन था बहुत अच्छा रहा अपना और इस चैनल का बहुत सारा खाल लखेगा ये गेट आ गया बड़ा बड़ा लिखे एक्सेस कॉलिटी और रिलिवेंस अपना और चैनल के ख्याल रखें अल्ला आफेज दूसरा भी जो है आपका कॉलिटी भी सबन जागी कॉलिटी पुछ बड़ा रखेंडन येश्शें ये जो है आपका बड़ा रूसे हैं का सबदोटी और रपका रखेंपका रड़ाग्टी और रभी जो है अज़ाँ कॉलिटी क प्लाओशी जो है कर दो कर दो